सो हेलो गाइस इस वीडियो में हम Global Freeze का चैप्टर नंबर 233 और 36 ही एक्सप्लेन करेंगे। सो, बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। चैप्टर शुरू होता है जुआओ से। जुआओ कहता है बॉस क्या ये बिग गाय खत्म नहीं होगा? शांग कहता है नहीं होगा, हम स्मोक ग्रेनेड में छोटे बॉम्ब भी डाल दिए हैं और इतने कम लाइट में वो लोग इस एक्सप्लोजिव को नहीं ढूंढ पाएंगे और हम जब तक यहाँ से निकल जाएंगे फिर मैं इसको उड़ा दूंगा। तभी जनरल दीवार में पंच करता है और वहाँ से सभी बाहर आते हैं और यहाँ बिग गाय इन दोनों को पकड़कर भागने लगता है। तभी जुआओ कहता है बॉस वो हमारे पीछे हैं, जल्दी बॉम्ब फेंक दो। जीएस कहता है नहीं, मैं इतना भी बुरा नहीं हूँ, अगर उनको चेस करना है तो करने दो। फिर ये दोनों सोचते हैं कि ये बात निकलने के बाद इतना सा भी भरोसा नहीं कर सकते हैं। और फिर अंकल सोचता है जीएस हमेशा ही जीएस हमेशा ही अपना गोल को अचीव करने के लिए कुछ भी कर सकता है। अगर वो अपनी स्पेस पावर नहीं यूज करता है तो उसके पीछे कुछ वजह हो सकती है। फिर आगे ये तीनों बाहर निकल जाते हैं और इनके पीछे जनरल और उसके सबॉर्डिनेट भी आ जाते हैं। फिर जनरल सोचता है कि सरफेस के इतने ऊपर जीएस आराम से भाग सकता है बिना कोई चिंता के। फिर जनरल बोलता है तुम्हारी स्पेस एबिलिटी ओनली एक ही डायरेक्शन से तुमको प्रोटेक्ट कर सकती है, बट हम अगर हर डायरेक्शन से अटैक करें तो तुम तो हम इससे बिना कोई प्रॉब्लम के बच सकते हैं। तभी जुआओ कहता है बॉस अब हम क्या करेंगे। तभी जनरल कहता है अगर फिर भी तुम यहाँ से कार लेकर भागे तो मेरे आदमी तुरंत कार के टायर फाड़ देंगे। सो अब मैं देखता हूँ तुम कहाँ और कैसे भागते हो, यहाँ तुम्हारे लिए कोई शेल्टर नहीं है। तभी जीएस बोलता है अत्याचार का बदला कब मिलेगा। फिर जीएस अपनी पॉकेट में से एक स्विच निकालता है। तभी जनरल चौंक जाता है और चिल्ला कर कहता है क्या है ये तुम्हारे हाथ में। फिर जीएस स्विच को ऑन कर देता है और तभी जनरल के सबॉर्डिनेट पर स्नो स्टॉर्म अटैक हो जाता है। फिर आगे जनरल बोलता है कि ये क्या कर रहे हो तुम, ये क्या हो रहा है। तभी ये मोटा कहता है बढ़िया, अब साइजन बेस पूरा खत्म हो जाएगा टियांटाई सिटी से। फिर सभी सबॉर्डिनेट्स स्टॉर्म से बचने की कोशिश करते हैं। जनरल कहता है जीएस ये क्या कर रहे हो। फिर जीएस कहता है क्या तुम क्या तुमको अभी भी याद है तुमने अटैक किया था मेरे सेंट्री पर और तुमने एक एक्सप्लोजिव का बंडल छोड़ दिया था, बट मैंने थोड़े और मिलाकर सभी एक्सप्लोजिव रिटर्न कर दिए हैं और इनकी क्वालिटी भी अच्छी थी। अगर ये कैप्टन लिंग का गिफ्ट नहीं होता तो मेरे लिए केमिकल मटेरियल को ढूंढना और इतनी ज्यादा पावरफुल एक्सप्लोजिव नहीं बना पाता। तभी जनरल सोचता है क्या ये हमारा बेस ऐसे ही खत्म हो जाएगा और जो एक्सप्लोजिव हमने भेजे थे इन्हीं का यूज किया गया है अटैक करने के लिए, और अब हम वहाँ नीचे भी नहीं जा सकते। अगर हम वहाँ नीचे गए तो हम अपनी मौत को दावत दे रहे होंगे। फिर जनरल कहता है अभी देर नहीं हुई है, पहले तुमको मारूंगा फिर बाकी सबको बचाने जाऊंगा। तभी जीएस कहता है रुको, अगर हम दोनों फाइट करेंगे तो नहीं पता जिंदा रहेगा और कौन मरेगा। तो क्या तुम अभी भी चाहते हो कि यहाँ सब मरे, सभी मर जाएं? तुमको यहाँ गुस्सा होने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम्हारे लोग ने ही पहले मेरी टेरिटरी में घुसे थे, सो बंद करो ये बदला लेने की बात। फिर जनरल बोलता है ये इंटरेस्टिंग बात है कि जो तुम ऐसे बोल रहे हो, बट यहाँ से आज ओनली एक ही पार्टी जा सकती है, या तो वो मैं हूँगा या तो वो तुम होगे। फिर जीएस कहता है तुम्हारा पर्पस ओनली मुझे मारना है, राइट? जनरल कहता है यस, तुमको मरना ही होगा यहाँ और तुम्हारी ये बकवास बंद करो। जीएस कहता है अगर तुमको ओनली मेरी जान चाहिए तो मुझे नहीं लगता कि हमारे सबॉर्डिनेट की लाइफ के साथ गैम्बल खेलना पड़ेगा। सो लिंग फैन, हम वन ऑन वन फाइट करते हैं, तुम्हारा क्या कहना है? तभी ये जीएस से कहती है क्या तुम पागल हो गए हो, क्या तुमको पता भी है कि ये कितना स्ट्रांग है? तो जीएस कहता है इस फाइट में दोनों साइड के लोग हैं, बट भले चाहे तुम जीत जाओ, बट हम दोनों को वन ऑन वन करने दो। फैंग सान, तुम जिसको मारना चाहते हो वो ओनली मैं हूँ, और अगर मैं जीत गया तो तुम हमको यहाँ से जाने दोगे और कभी पीछा नहीं करोगे, और अगर मैं हारा तो तुम जो चाहे वो कर सकते हो, हालांकि मैं जानता हूँ कि तुम मुझे जिंदा नहीं रहने दोगे। फिर ये दोनों जीएस की बात याद करते हैं जब जीएस इन दोनों को कहता है वो सभी प्रोफेशनल हैं और उनके पास सुपर पावर और स्ट्रॉन्ग कॉम्बैट एबिलिटी भी है, अगर हम सभी एक साथ भी काम करें तब भी हम इनको मैच नहीं कर पाएंगे, और अगर फैंग के पास सामना करने के अलावा कोई रास्ता नहीं रहा तो मैं उनके बॉस के साथ वन ऑन वन फाइट करूंगा, और दूसरी पार्टी को आइडिया नहीं है मेरी स्ट्रेंथ और मुझे एक बेवकूफ़ समझते हैं जो ओनली यूज़ करता है स्पेस को, और ऐसा हुआ तो लिंग फैंग डेफिनेटली मेरा प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेगा और वन ऑन वन डुअल में मेरा चांस है जीतने का। फिर हम प्रेजेंट टाइम में आ जाते हैं जहां जीएस लिंग को चैलेंज करता है। सो ये चैप्टर यहीं ख़त्म होता है। आगे के नेक्स्ट चैप्टर कल वाली वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। So make sure you subscribe the channel.